30 जनवरी 2022 ये वो दिन था जब Mason Greenwood और यूनाइटेड की पूरी करंट सिचुएशन चेंज होने वाली थी। ये वो दिन था जब Mason Greenwood की गर्लफ्रेंड Harriot Robson ने न्यूज़ मीडिया में एक्चुअली इंस्टाग्राम पर कुछ स्टोरी शेयर की थी जिसमें ये साफ दिखाई दे रहा था कि Mason Greenwood ने Harriot Robson को फिजिकली अब्यूज़ किया है। उस दिन के बाद से Mason Greenwood को यूनाइटेड की वेबसाइट से हटा दिया गया। You know Adidas और न, मतलब जितने भी ब्रांड्स थे उन्होंने अपना टाई जो था वो Mason Greenwood से ख़त्म कर दिया और एकदम से Mason Greenwood को यूनाइटेड के रोस्टर से हटा दिया गया। कोई नामो निशान नहीं दिख, दिख रहा था Mason Greenwood का। बट आज दोपहर के टाइम पर एक you know news circulate हुई कि यूनाइटेड ने वापस अपनी वेबसाइट पर Mason Greenwood का नाम ऐड किया है और अपने ऐप पर भी नाम ऐड किया है। कुछ देर के लिए मैंने देखा तो हाँ उस पर नाम था, बट पाँच मिनट के बाद वो नाम हटा दिया गया था। तो अभी पाँच मिनट पहले ये न्यूज़ निकाली है साइमन स्टोन्स ने। जी हाँ, साइमन स्टोन्स वही जर्नलिस्ट हैं जिन्होंने सबसे पहले ये न्यूज़ ब्रेक की थी कि Harriot Robson ने Mason Greenwood के बारे में ये जो चीज़ें लिखी हैं ये सही हैं और मैनचेस्टर की पुलिस जो है वो Mason Greenwood को अरेस्ट कर चुकी थी उस वक्त तक जब साइमन स्टोन्स ने वो सारी रिपोर्ट पेश की थी हमारे सामने। तो अब साइमन स्टोन्स की जो आज की रिपोर्ट है उसमें उन्होंने क्लियर कर दिया है कि यूनाइटेड का जो स्टैंड है Mason Greenwood की सिचुएशन पे वो अभी भी क्लियर है। Will not be allowed to take part in any sports activities you know at Old Trafford और एट कैरिंगटन। ना ही वो तब तक लौट सकते हैं यूनाइटेड पे वापस जब तक वो पूरी तरीके से अपने वो जो चार्जेस उनके ऊपर लगाए गए हैं उससे बिल्कुल क्लीन चिट नहीं ले लेते। तो यहाँ पर जो लोग ये समझ रहे थे कि Greenwood वापस आ जाएगा Manchester United की टीम में और बचे हुए सीजन में he will be part of the team या फिर आने वाले सीजन में वो श्योर शॉट स्टार्ट करने वाले हैं यूनाइटेड के स्क्वाड में, तो ऐसा नहीं है। अभी भी सिचुएशन वैसी है जैसे आज से दो महीने पहले थी। चीज़ें अभी भी उतनी ही ज़्यादा क्रिटिकल हैं कि यूनाइटेड तब तक Greenwood को मौका नहीं देगी टीम में आने का जब तक पूरे चार्जेस जो उन पे लगाए गए हैं Harriot Robson और उनकी फैमिली या फिर पुलिस के द्वारा वो नहीं हटाए जाते, क्योंकि यूनाइटेड अभी ऑलरेडी इतना ज़्यादा मैच में बनी हुई है जहां उनके पास टॉप फोर नहीं है, एफ ए एफ ए से वो बाहर हो गए, यूसीएल से बाहर हो गए, कैराबाओ कप वो बॉटल कर दिया उन्होंने पहले राउंड में वेस्ट हैम के अगेंस्ट। तो वो एक और आती हुई मुसीबत को मोल नहीं लेना चाहेंगे जहां उन्हें एक ऐसे प्लेयर से एसोसिएट किया जाए जिस पर फिजिकल अब्यूज़ का केस चल रहा है, जिस पर एक तरीके से सेक्सुअल असॉल्ट के केसेस चल रहे हैं। तो यूनाइटेड और Greenwood का रिश्ता अभी भी वैसा ही बना हुआ है जैसा पहले था। और जो लोग ये सोच रहे थे कि साइमन स्टोन्स की न्यूज़ ब्रेक होने से पहले जो न्यूज़ सर्कुलेट हो रही थी कि यूनाइटेड अभी उसको कैरिंगटन पे आने की इजाज़त दे देगी बट उसको टीम के साथ प्रैक्टिस करने की इजाज़त नहीं देगी, ऐसा नहीं है। Mason Greenwood is still not part of the squad, Mason Greenwood is still not allowed to enter the premises of Manchester United, चाहे वो कोई भी हो, चाहे वो कैरिंगटन हो, चाहे वो Old Trafford हो, कुछ भी हो।
He is not allowed to take part in any sports activities. तो मेरे हिसाब से तो ये सिचुएशन अभी भी उतनी क्रिटिकल है जितनी आज से दो महीने पहले थी, और हम अभी Greenwood को हाल फिलहाल तो वापस आता नहीं देखेंगे Manchester United के कलर्स में। और देखो कोई और क्लब उसको अभी साइन करना भी नहीं चाहेगा, he is a world class talent, ठीक है ना। आप देखो कि Mason Greenwood का इस सीजन भी अवे गोल, अवे टर्फ पर रिकॉर्ड काफ़ी शानदार था। शुरू के तीन मैचेस में उनके चार गोल थे, तो वो दिखा रहा था कि how how well he was performing. Ronaldo के आने के बाद से थोड़ा सा इंफीरियर फील कर रहे थे Mason Greenwood, और वो उनकी परफॉर्मेंसेस में रिफ्लेक्ट भी हो रहा था। He was being pretty wasteful. खैर वो सारे प्लेयर्स के साथ था, but when you are talking about Mason Greenwood, you're, you're talking about goals. You're not talking about a player who can create. और Greenwood के अंदर वो जो ट्रेट है गोल स्कोरिंग की, वो कहीं ना कहीं उनके ओवरऑल परफॉर्मेंस को let down कर रही थी, क्योंकि जब उनको राइट विंग फॉर्मेशन में खिलाया जा रहा था सोल्शायर के अंडर, तो उन्होंने उस लेवल की एक्सपर्टीज नहीं दिखाई जो कि हम एक राइट विंगर से एक्सपेक्ट करते हैं, जो कि है क्रिएशन डिपार्टमेंट में हेल्प करना टीम को। तो Greenwood देखो अभी अगर वापस आ भी जाते तो उनके लिए टीम में वापस आ पाना बहुत मुश्किल हो जाता, क्योंकि एंथनी इलांगा ऑलरेडी बहुत अच्छा खेल रहे हैं। मतलब Greenwood के जाने के बाद से हमें एक, एक भी पल को ये रियलाइज नहीं हुआ कि हमने Greenwood को खो दिया है, क्योंकि इलांगा ने वो, वो जो पोजीशन थी वो बहुत अच्छे से फिल की। और यहाँ पर देखो फुटबॉल जगत की या फिर कोई भी स्पोर्ट्स जगत की एक बात सबसे निराली होती है कि आप तब तक अच्छे होते हो जब तक आप टीम में होते हो और जब तक आप अच्छा खेल रहे होते हो। आप अगर नहीं हो टीम में और अगर आपकी जगह कोई और उसी लेवल पे जाके परफॉर्म कर रहा है तो दुनिया आपको भुलाने में वक्त ज़ाया नहीं करेगी। और Greenwood के केस में वही हुआ है। कितने लोग ऐसे होंगे जिन्होंने अभी देखना शुरू किया होगा, उनको पता भी नहीं होगा कि Mason Greenwood कौन है, अगर वो पहले से फॉलो नहीं कर रहे होंगे। जिसने फुटबॉल अभी दो हफ्ते तीन हफ्ते पहले से देखनी शुरू हो, की होगी, उसके लिए क्या ही होगा Mason Greenwood का नाम, क्योंकि he is not, he is not Paul Pogba, he is not Bruno, he is not David De Gea, he is not you know Varane और Ronaldo और मेसी, ये वो। Mason Greenwood is still very young, he is still an unknown face. अगर मैं वर्ल्ड फुटबॉल की बात करूं तो इंग्लैंड में ही इज़ वेरी पॉपुलर, और वो जो कांड किया उसके बाद तो वो हाईली पॉपुलर हो ही गए थे। बट इस वक्त पर Greenwood अगर बच भी जाते हैं उस केसेस से तो उनको वापस से अपनी रेपुटेशन बिल्ड करनी होगी। अभी इस वक्त पर उनकी जितनी इमेज खराब हुई है और उनकी वजह से जितना फैन बेस को ठेस पहुंची और जितना क्लब की इमेज खराब हुई है वो सबके सामने है। और Greenwood ने जिस तरह का बिहेवियर दिखा अपनी गर्लफ्रेंड के साथ, I won't you know expect anyone that is is that who is in their sane senses कि वो ऐसा बिहेव करे अपने किसी नोन वंस के साथ, स्पेशली अपने फीमेल फ्रेंड्स के साथ भाई, because that was very inhuman. तो अभी वापस से मैं एक बार फिर कंफर्म करना चाहूँगा कि Greenwood is still not part of Manchester United. He will not be allowed to train with the squad, he will not be allowed to participate in any sporting events that are associated with Manchester United. तो जो भी लोग ये समझ रहे थे कि Greenwood वापस आ जाएगा, भाई नहीं आएगा। और साथ ही साथ एक न्यूज़ और आई है सैमुअल लखर्स की और जोनाथन श्रेगर दोनों ही काफ़ी रिलायबल सोर्सेज हैं। Specially Jonathan Shrager is a very close you know has very close relations with the inside sources at Old Trafford. उन्होंने ये न्यूज़ ब्रेक की है कि जो भी मार्कस Rashford के रिगार्डिंग न्यूज़ आ रही थी कि Rashford को you know club छोड़ के जाना है, ऐसा है वैसा है, तो नहीं, वो सारी दलीलें वो सारे दावे झूठे हैं। Rashford का मन नहीं है Old Trafford छोड़ के जाने का, उनको बस ज़्यादा से ज़्यादा गेम टाइम चाहिए, क्योंकि उसके हिसाब से फिर वो अपने आगे आने वाला सीजन और वर्ल्ड कप के लिए कंटेंशन स्ट्रॉन्ग कर पाएंगे। क्योंकि इस वक्त पर Rashford को नहीं इंक्लूड किया गया था इंग्लैंड के प्रेस्टिज you know अभी फ्रेंडलीज के लिए, और जो कहीं ना कहीं उनके लिए एक डाउट भी पैदा कर रहा है कि वो क्या इंक्लूड किए जाएंगे वर्ल्ड कप 2022 के लिए या नहीं। अब यहाँ पर देखो Rashford के केस में एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हमें देखनी पड़ेगी कि Rashford जब इंजरी से वापस आए तो सबको लग रहा था कि सर्जरी के बाद Rashford अपनी परफॉर्मेंस अप करेंगे, बट Rashford ने वो चीज़ करके नहीं दिखाई है। Rashford has gone down the hill, क्योंकि लास्ट सीजन इंजरी के बावजूद भी बहुत सारे गेम्स में, मेजॉरिटी गेम्स में रैश, में Rashford और ब्रूनो ने ही कैरी किया था टीम को, जहां मार्शल वाज नॉट स्कोरिंग। तो यहाँ पर भाई मार्शल के केस में भी एक न्यूज़ ये निकल कर रही थी कि मार्शल को as a trade player use करना चाहेगी Manchester United to get Harry Kane on board. अब टॉटनम पिछले चार साल से मार्शल को टारगेट करने की कोशिश कर रही है। हम देख रहे हैं कि मोरिनियो के टाइम से अभी तक हर साल ऑलमोस्ट न्यूज़ आती है कि Spurs want to sign Martial, Spurs want to sign Martial, but Martial के बारे में एक न्यूज़ ये ब्रेक हुई है कि Martial rather than staying in Premier League he would like to go to Spain और टू इटली, क्योंकि उनको वहाँ ज़्यादा अच्छी बेटर you know अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं, वो एक बेटर स्क्वाड में खेल सकते हैं और वो एक बेटर प्रोजेक्ट के लिए वर्क कर सकते हैं। अब देखने वाली बात ये होगी कितनी टीमें ऐसी होंगी जो मार्शल पे दाव खेलना चाहेंगी। तो यही था आज के लिए, और Greenwood की वाली सिचुएशन आई होप मैंने क्लियर कर दी होगी। और अब जो लोग बहुत दिन से कह रहे थे कि Greenwood पे वीडियो बनाओ, Greenwood वीडियो बनाओ, आज उनके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो don't forget to subscribe to one MUFC, don't forget to hit the bell icon, and guys we are very close to 18 K subscribers. तो जितना जल्दी आप करवा दोगे उतना जल्दी हम आगे अपनी 20 के की जर्नी शुरू करेंगे। Till then good bye, take care.